अस्सलाम वालेकुम। चलिए आज की इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और समझते हैं आप लोगों के टेंथ क्लास के रोशनी बुक का चैप्टर नंबर सिक्स, जो कि बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। इस चैप्टर का नाम है khali sandooq, ठीक है। और ये एक अफसाना है, यानी कि कहानी है। और ये कौन सा अफसाना है? तो आसामी अफसाना है, यानी कि asami kahani है। ये आसामी भाषा में कहानी लिखा गया है। हिंदी भाषा, इंग्लिश भाषा जिस तरह बोला जाता है ना, बिल्कुल उसी तरह आसामी भाषा बोला जाता है। तो ये आसामी भाषा में लिखा गया है। और इस चैप्टर, इस कहानी के लिखने वाले कौन है, यानी कि मुसन्निफ़ कौन है, तो indra goswami, ठीक है, याद रखिएगा। अब डायरेक्ट हम लोग आते हैं khali sandooq नाम के इस अफसाने पर, इस कहानी को समझ लेते हैं ज़रा। देखिए, khali sandooq नामक इस अफसाने में बहुत सारे किरदार हैं, बहुत सारे कैरेक्टर रोल प्ले कर रहे हैं। तरादोई है, हैबर है, छोटे कुंवर है, सोमेश्वर है, इसके अलावा और भी बहुत सारे कैरेक्टर हैं जो इस कहानी में रोल प्ले कर रहे हैं। लेकिन इसमें जो मेन कैरेक्टर है वो है तरादोई, ठीक है। तो अब मैं कहानी को स्टार्ट करती हूँ। तरादोई नाम की एक लड़की रहती है, लड़की नहीं बोलिए, ये औरत रहती है जिसकी शादी हो गई रहती है और इसके दो बच्चे भी रहते हैं। लेकिन इसके जो शौहर होते हैं, तरादोई के शौहर हस्बैंड, वो पियक्कड़ रहते हैं, ठीक है, शराब पीते रहते हैं। और शराब पीकर गाड़ी चलाए रहे थे तो एक दिन हुआ क्या था कि दो लोगों की मौत हो गई थी, कुचल दिए थे, तो तरादोई के शौहर जेल चले गए, ठीक है। अब तरादोई अकेली बच गई थी और उसके बच्चे थे, ठीक है। और तरादोई का जो घर था वो शमशान घाट के ठीक बगल में था। ये समझिए कि शमशान घाट में ही था। शमशान घाट समझते हैं, जहाँ पर मुर्दों लोगों को दफनाया जाता है, ठीक है। तो तरादोई का घर समझ लीजिए शमशान घाट में ही था, क्योंकि ठीक बगल ही में था शमशान घाट के, ठीक है। और तरादोई उसी शमशान घाट से एक संदूक लेकर आई रहती है, जिस जिसमें मुर्दों लोगों को लेकर जाया जाता है। वो संदूक ब्लैक कलर का रहता है, देखे हैं ना पिक्चर में दिखाया जाता है कि ब्लैक कलर का संदूक रहता है, उसको खोला जाता है, ठीक है। अब उसी में मुर्दों को लेकर आया जाता है। तो उसी तरह का संदूक खाली पड़ा रहता है शमशान घाट में, तो तरादोई उसी संदूक को लेकर आई रहती है अपने झोपड़ी में और लाकर उसी में वो सोती है और जगती है, ठीक है। उसी में ये तरादोई सोती है और बाकी सभी बच्चों को उसमें नहीं सुलाती है, बाहर चौकी पर सुलाती है। उसके बाद से हुआ यूँ कि तरादोई रोज़ सुबह सवेरे उठ जाती, सभी लोग अभी सोए ही रहते तो ये भोर में उठ जाया करती थी। और उसके बाद से तरादोई के झोपड़ी के ठीक सामने एक हैज़ल नाम का पेड़ था, ठीक है। और उस हैज़ल नाम के पेड़ के नीचे एक हैबर नाम का आदमी रोज़ सुबह में आकर खड़ा मतलब खड़ा होता था। अभी पौ फटने फटता भी नहीं था, मतलब भोर नहीं होता था, सभी लोग सोए रहते थे। तभी क्या होता था कि वो हैबर नाम का आदमी जो है वो उस हैज़ल नाम के पेड़ के नीचे आकर रोज़ खड़ा होता था और तरादोई का इंतज़ार करता था। और तरादोई जो है ना, वो घर से बाहर निकलती थी। लेकिन वो जो हैबर नाम का आदमी इसलिए वहाँ पर आकर खड़ा होता था ताकि तारादोई उसको मौका दे खातिरदारी करने का। और वो हैबर नाम का खुद आदमी तारादोई से बोलता कि देखो तुम्हारा जो शौहर है वो कभी वापस नहीं आएगा, उसने वो एक शराबी है और शराब पीकर उन्होंने दो लोगों को कुचल दिया, जिसकी वजह से वो कभी वापस नहीं आएगा। तुम मुझे एक मौका दे दो, मैं तुम्हारे बच्चों को कभी भूखा नहीं मरने दूँगा, ठीक है। मतलब वो जो हैबर है वो खुद तारादोई के साथ रहना चाहता था, लेकिन तारादोई उसको नहीं मौका देती थी। हुआ क्या कि एक दिन जब तारादोई अपने उस संदूक में सोई हुई थी, तो वो जो ब्लैक कलर का संदूक जिसमें मुर्दों लोगों को लेकर जाया जाता है, उसी संदूक में तारादोई सोई रहती है। बंद कर कर नहीं सोती है, खुल वो डब्बा जो है ना संदूक वो खुला ही रहता है, खो, ढक्कन खोले ही सोती है ये, ठीक है। तो जब सोई रहती है तो रात को उसके दरवाजे पर कोई आकर खटखटाता है। तो जब तारादोई जो है दरवाज़ा जाकर खोलती है तो उसका भाई रहता है सोमेश्वर। सोमेश्वर आकर तारादोई का झोपड़ी का दरवाज़ा खटखटाता है, तो खोलती है और उसका सोमेश्वर जो भाई है वो झोपड़ी के अंदर आता है। तारादोई भी आती है, बोलती है कि बैठिए। और इसका जो भाई रहता है सोमेश्वर वो खुद एक पुलिस रहता है। और जब तारादोई के पीछे रखे उस संदूक को देखता है सोमेश्वर तो वो बोलता है कि अरे ये तो छोटे कुंवर का संदूक है। अब यहाँ पर बात आती है कि छोटे कुंवर कौन है, तो छोटे कुंवर, अब यहाँ पर तारादोई की बचपन की कहानी सुनिए। जब तारादोई छोटी रहती है ना बच्ची, तो वो एक ठाकुर के घर में नौकरानी रहती है, झाड़ू पोछा बर्तन धोना ये सब चीज़ें करती है। और एक दो मतलब वो धीरे धीरे मतलब बड़ी वहीं पर होती है ठाकुर के घर में ही। और उसके बाद से एक दिन ठाकुर बहुत ज़्यादा बीमार पड़ जाते हैं, तो तारादोई जो लड़की रहती है, अभी इसके बचपन का मैं बात बता रही हूँ, जब इसकी शादी नहीं हुई तब का मैं बात बता रही हूँ, तो उस ठाकुर के घर क्या करती थी, झाड़ू पोछा नौकरानी का काम करती थी। तो एक दिन ठाकुर का क्या हो गया, मतलब बहुत तेज़ तबीयत ख़राब हो गया। तो तारादोई खूब मेहनत की, ठाकुर की बहुत ठाकुर की बहुत देखभाल की, जिसकी वजह से ठाकुर बहुत खुश हो गए। और ठाकुर का एक बेटा था जिसका नाम था छोटे कुंवर, ठीक है, छोटे कुंवर। और यही था जो कि तारादोई से हाथ मांगा शादी करने के लिए। बोला कि छोटे छोटे कुंवर तारादोई से बोला कि क्या तुम मुझसे शादी करोगी? और तारादोई बहुत खुश हो गई, इतना खुश हो गई कि अपना सब कुछ उस छोटे कुंवर पर निछावर कर दी। और मतलब अब इसी तारादोई की दुनिया छोटा छोटे कुंवर ही बन गए थे। लेकिन तारादोई जो है, तारादोई को एक बार एक दिन खबर ये आई कि छोटे कुंवर का क्या हो गया है, मौत हो गया है बस एक्सीडेंट में, जीप एक्सीडेंट में, ठीक है। तो तारादोई जब छोटे कुंवर के मरने का खबर सुनी तो पूरी तरीके से टूट गई। और उसके बाद तारादोई का शादी हो जाता है उसके शौहर से जो पियक्कड़ था, ठीक है। तो वही बताता है सोमेश्वर, ठीक है।
तो तरादोई बोलती है तो क्या ये छोटे कुंवर का संदूक है? मतलब सोमेश्वर जब तरादोई से पूछता है, बोलता है कि ये जो तुम संदूक रखी हो ये छोटे कुंवर का ही संदूक है, तो वही तरादोई बोलती है क्या सच में ये छोटे कुंवर का संदूक है? तो सोमेश्वर बोलता है कि हाँ ये छोटे कुंवर का ही संदूक है। जब छोटे कुंवर का मतलब मौत हुआ था जीप एक्सीडेंट में तो इसी संदूक में लेकर आया गया शमशान घाट में, ठीक है। तो तरादोई जो बोल वो चौंक जाती है कि अरे ये तो छोटे कुंवर का ही संदूक है। तो आगे तरादोई का जो भाई रहता है सोमेश्वर, वो तरादोई से बोलता है कि तरादोई तुम जिसकी चाह में तुम अभी तक पागल थी, जिस पर तुमने अपना सब कुछ निछावर कर दिया छोटे कुंवर पर, जिसने तुम जिसने तुमको मतलब शादी के लिए हाथ मांगा था और जिस पर तुम भरोसा कर ली थी, वो एक नंबर का धोखेबाज था, क्योंकि वो जो छोटा छोटे कुंवर थे वो किसी और से शादी करना चाहते थे तुमको धोखा देकर, ठीक है। वो रियल में तुमसे मतलब शादी नहीं करना चाहते थे। और वो सोमेश्वर है वो सबूत भी दिखाया, शादी का कार्ड दिखाया छोटे कुंवर का दूसरी लड़की के साथ, उसके बाद बहुत सारे खतूत दिखाए, खत, ठीक है। तब तरादोई देखी कि सच में छोटे कुंवर जो है ना वो मुझसे शादी नहीं करना चाहते थे, मुझको धोखा देने चाहते थे, ठीक है, मेरे साथ धोखा किए, वो किसी और लड़की के साथ शादी करना चाहते थे। और तब तरादोई के अंदर इस चीज़ का मतलब आभास होता है कि छोटे कुंवर हमको धोखा दिए, और एक तरह से नफ़रत फैल जाती है तरादोई के दिल में छोटे कुंवर के प्रति। और होता क्या है कि सोमेश्वर तो चला जाता है खत और शादी का कार्ड तरादोई के मुंह पर फेंक कर कि लो देख लो, जिसकी चाह में तुम अभी तक रो रही थी, जिसकी चाह में तुम अभी तक तड़प रही थी, जिस पर तुमने अपना निछावर कर दिया, वो तुमको धोखा देकर चला गया। और सोमेश्वर क्या कर दिया, उसके मुंह पर वो सारे खत और शादी का कार्ड फेंक कर चला गया सोमेश्वर। अब तरादोई को एहसास हुआ कि वो बहुत उसके साथ बहुत गलत हुआ है। और उसके बाद तरादोई के दिल में छोटे कुंवर के प्रति नफ़रत जग गई कि जिसको मैंने अपना समझा उसी ने मुझे धोखा दिया, और अपने बच्चों के साथ उस khali sandooq को जिसमें वो सोया करती थी घसीटते हुए बाहर लेकर आई और उसको समझा शमशान घाट में ले जाकर फिर से उसको जलाकर राख कर दी। और फिर तरादोई जो है अपने बच्चों के साथ रहने लगी। और इसी के साथ आप लोगों का ये जो khali sandooq नाम का अफसाना है ये कंप्लीट होता है। अब ज़रा इसके क्वेश्चन आंसर को देख लेते हैं। देखिए मैं आप लोगों का रोशनी का बुक ले ली और निकालती हूँ khali sandooq नाम का चैप्टर और इसके क्वेश्चन आंसर को भी देख लेते हैं। हाँ, तो स्टार्ट होता है आप लोगों का मुख्तसर सवालात से, यानी कि लघु उत्तरीय प्रश्न से। सबसे पहला सवाल है, तरादोई कहाँ रहती थी? तो तरादोई शमशान घाट में रहा करती थी, ठीक है। दूसरा सवाल है, सुबह सवेरे पो फटने के क़िब्ल हैज़ी के दरख्त के नीचे रोज़ कौन आकर खड़ा हो जाता था? तो हैज़ी के दरख्त के नीचे कौन आकर खड़ा रह जाता था? हैबर खड़ा रहता था, ठीक है। तीसरा सवाल है, शराब के नशे में अपनी तेज़ रफ्तार गाड़ी से किसने दो आदमियों को कुचल डाला? तो शराब के नशे में अपनी तेज़ रफ्तार गाड़ी से तरादोई का जो शौहर रहता है वो दो आदमियों को कुचल डालता है, जिसकी वजह से वो जेल चला जाता है। ठीक है, चार नंबर सवाल है, स्याह रंग का khali sandooq तरादोई को कहाँ मिली? वो जो स्याह स्याह बोलिए फिर काला कलर का वो संदूक था, वो कहाँ मिला था तरादोई को? तो वो शमशान घाट में मिला था और शमशान घाट से वो लाकर अपने झोपड़ी में रखी थी। ठीक है, पाँच नंबर सवाल है, अचानक रात में तरादोई के दरवाजे पर किसने ठोकर मारी? तो अचानक रात में तरादोई के झोपड़ी के दरवाजे पर उसका भाई सोमेश्वर ठोकर मारा। ठीक है, छः नंबर सवाल है, तरादोई के भाई का क्या नाम था और वह क्या करता था? तो तरादोई के भाई का सोमेश्वर नाम था और वो एक पुलिस था। ठीक है, सात नंबर सवाल है, छोटे कुंवर का हादसा कहाँ और कैसे हुआ? तो छोटे कुंवर का हादसा हुआ था जीप एक्सीडेंट में, जिसको उनको उनकी मौत हो गई। तरादोई को खबर मिली कि छोटे कुंवर का मौत हो गया है। ठीक है, आठ नंबर सवाल है, छोटे कुंवर की लाश को शमशान घाट में किस चीज़ में लाया गया? तो छोटे कुंवर की लाश को शमशान घाट में वही खाली जो स्याह कलर का संदूक था, काला कलर का, उसी में लाया गया। ठीक है, नौ नंबर सवाल है, तरादोई के बच्चों को किसने कुछ सिक्के दिए? हाँ, तो तरादोई के बच्चों को आ, सोमेश्वर ने कुछ सिक्के दिए, क्योंकि जब वो आया रहता है तरादोई से मिलने के लिए रात को और ये बताने के लिए कि छोटे कुंवर तुमको धोखा दिए हैं, तब जब वो तरादोई के मुंह पर वो आ, क्या बोला जाता है, सबूत, खत और शादी का कार्ड फेंक कर जाता है ना, तो उसके तरादोई के जो दोनों बच्चे रहते हैं उसको कुछ सिक्के देकर और चला जाता है। ठीक है, तो ये हो गया आप लोगों का आंसर। दस नंबर सवाल है, तरादोई के मुंह पर उसके भाई ने क्या फेंका? तो तरादोई के मुंह पर वो खतूत खतूत का बंडल, खत का बंडल था और उसके बाद से शादी का कार्ड था छोटे कुंवर का, जो कि उसके मुंह पर फेंक कर सोमेश्वर चला गया। ठीक है, अब बात आती है तफसीली सवालात की, बड़ा बड़ा आंसर वाला, तफसील से लिखने वाला दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है। सबसे पहला सवाल है, लकड़ी बेचने वाला हैबर रोज सुबह सवेरे तरादोई की झोपड़ी के सामने हैजी के दरख्त के नीचे आकर क्यों खड़ा हो जाता था? तो लकड़ी बेचने वाला जो हैबर था वो हैजी के दरख्त के नीचे, पेड़ के नीचे रोज सुबह में क्यों खड़ा होता था? मैं आप लोग को ऑलरेडी बता चुकी हूँ, बार बार बताना अच्छा नहीं ना लगता है, तो आप लोग खुद से लिख लीजिएगा। ठीक है, दूसरा सवाल है, स्याह रंग के khali sandooq से तरादोई को क्यों वाबस्तगी थी? स्याह रंग का जो ब्लैक कलर का khali sandooq था उससे तरादोई को क्यों मतलब संबंध था, क्यों वो मतलब khali sandooq में ही सोया करती थी? क्योंकि वो जो संदूक था वो छोटे कुंवर जब इंतकाल हो गए थे, उनका मौत हो गया था, तो उसी संदूक में लाया गया था और इसीलिए तरादोई का संबंध था उस काले काले संदूक से या फिर स्याह रंग के संदूक से। ठीक है, तीसरा सवाल है, तरादोई का भाई छोटे कुंवर की शादी का कार्ड तरादोई के मुंह पर फेंक कर क्या बताना चाहता था? तो जो तरादोई का भाई था सोमेश्वर, वो छोटे कुंवर के शादी का कार्ड तरादोई के मुंह पर फेंक कर यही बताना चाहता था कि छोटे जो कुंवर है वो तरादोई को धोखा दे रहे हैं, जो तरादोई अपना सब कुछ छोटे कुंवर पर निछावर कर दी वो धोखा दे रहा है, एक नंबर का धोखेबाज है, यही बताना चाहते थे सोमेश्वर अपने बहन को।
ठीक है, चार नंबर सवाल है, khali sandooq को तरादोई और उसके बच्चों ने क्यों जलाकर राख कर दिया? तो khali sandooq को तरादोई और उसके बच्चे मिलकर जलाकर राख कर दिए क्योंकि उस जो छोटे कुंवर थे वो तरादोई को धोखा दिए थे। ठीक है, और इसी के साथ आप लोगों का चैप्टर नंबर 6 है वो क्वेश्चन आंसर के साथ कंप्लीट होता है। ठीक है, अब नेक्स्ट वीडियो में मैं देखूंगी कौन सा चैप्टर इंपॉर्टेंट है और उसको भी मैं आप लोगों को पढ़ा दूंगी। इस चैप्टर से रिलेटेड अगर कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर तो बनता है, वीडियोज़ को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने पड़ोसियों के पास, अपने दोस्तों के पास। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।